सिर्फ आपकी thinking, आपकी life बदल सकती है, सिर्फ आपकी सोच, आपके जीवन का सबसे बड़ा चमतकार कर सकती है एक ऐसी किताब जिसे पढ़ने के बाद मैंने समझा कि life में positive thinking की power सबसे बड़ी है नाम है इस किताब का the power of positive thinking इसे लिखने वाले author का नाम है Norman Vincent Peel और ये किताब अपने आप में best seller है, internationally इस किताब को सबने पसंद किया है इस किताब में बहुत सारे chapters हैं लेकिन मैंने सिर्फ 10 shortlist किये जो आपको बताना चाहता हूँ और आप तक वो learnings पहुंचाना चाहता हूँ जो आपकी life बदल सकती है learning series देख रहे हैं आप, सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे, मैं हूँ आरजिकार्तिक आई ये शुरू करते हैं chapter 1 The power of positive thinking जो book है कि आपको spiritual practices भी सिखाती है बताती है कि कैसे आप जो supernatural power है जोने सर्व शक्तिमान कहा जाता है, उनसे बात कर सकते हैं उनके माध्यम से अपने जीवन में बदलाव ला सकते हैं सबसे पहला chapter जो है, उसके बारे में बात करता हूँ The power of prayer, जो प्रार्थना की शक्ती है, उसे पहचानी है एक दोस्त जो था, दो दोस्तों कहानी है तो उसने बूचा कि क्या है प्रार्थना करने का सही तरीका तो दोस्त ने उसको सही तरीका बताया उसके अंदर के जो negative thoughts थे, वो जाने लगे, वो परिशानिया गायब होने लगी और वो शान्ती के रास्ते पर आ गया, मन की शान्ती को उसने दोबारा से generate किया और उसके जीवन में बदलावा गया जो writer ने, जो author है इस किताब के और उने कुछ ऐसे नियम बताएं हैं जिनके जरीए अगर आप जो हैं अपनी प्रार्थना के तरीके को बदलना चाते हैं और अच्छा करना चाते हैं तो कर सकते हैं जैसे कि अगले दिन के 24 घंटों में से कुछ मिनिट निकालिए और सिर्फ उपर वाले के बारे में परमात्मा के बारे में सोचिए ये प्रक्रिया आपको और spiritual बनाएगी दूसरी बात अगर आप किसी बात के लिए परिशान हैं तो अपनी आँखें बंद कर लीजिए और मन में विश्वास कीजिए कि वो मेरे चारों तरफ हैं और परमात्मा को आप महसूस करना शुरू कीजिए तीसरी बात जो सूपर नैचुरल पावर, गौड, अल्ला, भगवान, अलग-अलग नामों से लोग उन्हें पुकारते हैं आप सिर्फ उनके साथ इमानदारी से कनेक्ट कीजिए, प्रार्थना करना शुरू कीजिए, वो आपकी जरूर सुनेगे चौथी बात, कभी यह मत सोची कि मैंने क्या मांगा और भगवान ने मुझे क्या दिया, उपर वाले ने जो भी आपको दिया, उसके लिए उनका धन्यवात कीजिए, कहिए आपका शुक्रिया है, आपके जिवन में बदलाव आने लगेगा और सबसे अच्छा तरेका 5 बाहिए, कि उन लोगों की लिस्ट बनाईए, जिन के लिए आप प्राएथना करना चाहते हैं, जितना ज्यादा आप दूसरों के लिए प्राएथना सुनी जाएगा। दूसरा चैप्टर जिसके बारे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए कोई भी मशीन होती है, वो सबसे अच्छा परफॉर्म तब करती है, जब वो शान्त होती है, यानि कि उसे समय मिलता है, थोड़ा आराम मिलता है, उसके बाद जब वो काम करना शुरू करती है, बह अपनी सोच को पॉजिटिव करना होगा, बहुत आसान सा तरीका है, अपने मन से जितने भी नेगिटिव विचार हैं, डर है, जलसी है, किसी के लिए हेट है, रिग्रेट है, ये सारे इमोशन्स को आप निकालिए, और ऐसा आप दिन में कम से कम एक से दो बार कीजिए, ऐस जिर्फ उस पेड़ के वहाँ जो एक ताजी हवा सुगंधित हवा जो शान्त हवा बहती है, उसको महसूस करना शुरू कीजिए, आँख बंद करके 15 मिनिट सिर्फ वहाँ बिता लीजिए, आपके जीवन में पॉजिटिव चेंज आएगा, तीसरे चाप्टर की बात करते ह आप लगातार उस इनरजी को कैसे बरकरार रख सकते हैं, निरंतर आपके अंदर उर्जा कैसे आ सकती है, तो आथर कहते हैं कि जो भी आप सोच रहे हैं, उसका आपकी बाड़ी पर बड़ा इंपक्ट बढ़ रहा है, अगर आपने मान लिया कि मैं ठकावा हूँ, तो आपक शरीर इस बात को मान लेगा, आपके मन के अंदर आप विश्वास भरना चाहते हैं, तो एक एनरजी जनरेट करनी होगी, अपने आपको एनरजी से भरने के लिए आप मंदिर जा सकते हैं, चर्च जा सकते हैं, मस्जिद जा सकते हैं, गुरुद्वारे जा सकते हैं, और जा उस energy के contact में आना है जो कि इस energy को दुनिया को चला रही है चौथा chapter कि आप अपने अंदर happiness कैसे create कर सकते हैं, खुशी कैसे आप generate कर सकते हैं गर आप से पूछूं कि कौन decide करेगा आप खुश हैं कि नहीं है, तो आप कहेंगे भूल जाते हैं कि दुनिया में बहुतों के पास वो भी नहीं है जो हमारे पास है, तो आप सिर्फ उसकी list बनाईए, जो आप तक पहुँचा है उसके लिए शुक्रियादा करना शुरू कीजिए आप खुश रहेंगे, आपकी family खुश रहेगी आपके friends खुश रहेंगे, कुल मिलाकर कि आप एक खुशनुमा, माहौल तयार करेंगे जो खुशी की बात में कर रहा था, आप उसके लिए thought conditioner, उन्होंने practice बताई, उसका इसका इस्तिमाल कर सकते हैं, आप list लिए एक बनाईए list जिसमें लिखे क्या क्या चीज़ें आपको खुश करती हैं, अब पांचवे चैप्टर की बात करते हैं कि फ्यूमिंग और फेटिंग को आप बंद कर दीजिए, यानि की नाराजगी, तनाव, गुसा, इस सब को बंद कीजिए, अगर आप life में वाकई peace चाहते हैं, तो घुसा करने की आदत को छोड़ दीजिए, जो लोग जीवन में जादा घुसा करते हैं, बहुत कमजोर हो जाते हैं, बहुत वीक हो जाते हैं, और जादा बीमार हो जाते हैं, आप तभी खुश रह सकते हैं, जब आपकी brain शान थे, आपका दिमाग शान थे, और बहुत जादा जो घुसा है, आपको emotionally weak बना देगा, इसलिए, आप चाहे जितने busy हों, 24 घंटे में से मातर 10 minute, 15 minute आपको उस peace को, उस शानती को महसूस करना है, अगर आप दिन में एक बार भी practice करते हैं, तो आपको अपने अंदर शानती का एहसास होगा, और आपको लगेगा, कि आपके अंदर हर नई चीज को करने का excitement बढ़ता जा रहा है, इसलिए घुसा करने की जो आदत है, उसे बिना देरी के खत्म कर दीजए, छड़े चैप्टर की बात करता हूँ, 6 चैप्टर कहता है, expect the best and get in, आप सिर्फ सर्वशेष्ट के उम्मीद करें और पा लें, उसके लिए बड़ा simple सा formula है, आपको अपनी बात पर विश्वास होना चाहिए, और मैं कहता हूँ सिर्फ विश्वास नहीं, संपोन विश्वास होना चाहिए, क्योंकि विश्वास में वो ताकत होती है, कि आप जिस चीज के बारे में सोच लेते हैं, उसे पा लेते हैं, उम्मीद रखना सीखि कि पता नहीं काम होगा की नहीं होगा, आप सिर्फ उम्मीद रखिए, विश्वास रखिए कि काम करके दिखाऊंगा, और वाकिए में आप करके दिखाएंगे, ऐसी जो लाइन्स हैं, पॉजिटिव लाइन्स हैं, मोटिविशन लाइन्स हैं, खुद से बार-बार बोलते रहे हैं और दुनिया में इचा जाए हैं साथवा चैप्टर सिखाता है कि आपको हारने में यकीन रखना ही नहीं है अगर आपको कहीं से भी ऐसा विचार आ रहा है कि आप हार जाएंगे तो क्या होगा बुरा हो जाएगा वो सारे नेगेटिव विचार को आप हमेशा के हो जाएं लेकिन जो आपका बड़ा गोल है जिसे जीत कहते हैं बस उसके रास्ते पर चलने की ताकत अपने आप अपने अंदर जनरेट कर पाएंगे आठफ़ा चैप्टर सिखाता है कि चिंता की जो आदत है उसको आप कैसे खत्म करें बहुत सारे लोगों को चिंता जो ब अदा करें और कहें कि आज का दिन मिला हर पल मिला हर श्वास आई उसके लिए आपका धन्यवाद अब बाकि सब आपके हवाले सारी चिंताओं को छोड़ करके जब आप सोने जाएंगे तो आप एक अच्छी नींद लेंगे और अगले दिन के लिए बहतरीन तरीके से तया अब बात करते हैं 9th chapter की जो मुझे बड़ा अच्छा लगा और वो कहता है कि power आप अपने अंदर वो power generate कर सकते हैं जिससे आपनी personal problems को भी solve कर सकते हैं अगर आपनी परिशानियों को solve करना चाहते हैं तो उपर वाले को प्रभू को इश्वर को भगवान को अल्ला को गौड को जिस नाम से आप उन्हें पुकारते हैं उन्हें अपने friend के रूप में देखेंगे अपने doost के रूप में सखा के रूप में देखेंगे तो आपको लेगा कि आप हर बात उनसे share कर सकते हैं हम सब को यह विश्वास है कि कोई है जो इस तृष्टी को चला रहा है तो अग चाह रहे हैं, वो किसी भी रूप में आपके पास solution आ सकता है, लेकिन solution आएगा, meditation के जरीए, prayer के जरीए, योग के जरीए, अपने आपको शान्त रखने का प्रयास करना शुरू कीजिए, और अब आखरी chapter में सबसे important बात कि आप उस power तक, जो पूरी स्रिष्टी को चला रही ह उस तक कैसे पहुँचें, वो जो super power है, उनको कैसे आकरशित करें, क्योंकि हम अगर उनसे कुछ मांगते हैं और वो नहीं देते तो हमारे अंदर negative emotions आ जाते हैं, मैंने कहीं पढ़ा था कि आस्था की परिक्षा तब नहीं होती जब भगवान हमें दे रहे हैं, आस्था की फोकस कीजिए कि कहां कमी रह गई, क्योंकि कमी शायद आपके प्रयासों में रह गई, आपकी प्रार्थना में रह गई, एक optimistic अप्रोच लेकर के आईए, एक positive अप्रोच लेकर के आईए, और जब आप देखेंगे कि आप सब कुछ करने के लिए तैयार हैं, तो हार क्यों तो फिर इसका सवाल का जवाब प्रभू से पांगिए, वो आपको जवाब देंगे और बताएंगे कि आपने कहां कमी रख दी, आपकी तरफ से कहां कमी रह गई, अगर आपको लग रहा है कि आपके अंदर को ऐसी बुराईया हैं जिसकी वज़े से आप successful नहीं बन पारें जो आपको बड़े लक्ष तक पहुँचाने के लिए बनी हैं, बस हम बुराईयों में इतना घिर जाते हैं कि अपनी ही पावर को, अपनी ही उर्जा को बड़ी छोटी कर लेते हैं, तो सच्चे हिर्दे से प्रार्थना कीजिए, सच्चे हिर्दे से, सच्चे मन से अपनी जो हैं मेहनत कीजिए और कमाल करके दिखाइए, वही बात जो मैं आप से अक्सर कहता हूँ हर वीडियो के आखरी में, उपर वाले के आशिरवाद, अपनी मेहनत और अपनों के प्यार के साथ कर दिखाओ को जैसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा